मैं प्रदीप कुमार यादव आप सभी लोगों का अपने YouTube channel agriculture smart study पर स्वागत करता हूँ। आज हम लोग विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे करेला की खेती के बारे में, कल्टीवेशन ऑफ Bitter gourd. चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है बोटनिकल नेम। इसका बोटनिकल नेम क्या होता है? मेमोडिका चरंतिया। क्या होता है? मेमोडिका, मेमोडिका चरंतिया, ठीक है। इसका ओरिजिन प्लेस जो है, जन्म स्थान इंडिया है। क्या है? इंडिया है। एडिबल पोर्शन, खाने योग्य भाग फ्रूट है, जैसा कि ये इमेज में दिखाया, दिखाया है। क्रोमोसोम नंबर है इसमें टू एन नंबर जो है ट्वेंटी टू है। कितना है? ट्वेंटी टू। इसकी फैमिली है कुकरबिटेसी। कुकरबिटेसी में आप पिछले भी देखे होंगे लौकी, कद्दू, ठीक है, ये सब कुकरबिटेसी कुल की जी हैं। सेकंड, दूसरा है सॉइल। इसके लिए मृदा कैसी आवश्यकता होती है? मृदा जो है सैंडोल यानी कि बलुई दोमट, दोमट मिट्टी की आवश्यकता होती है, जिसमें कार्बनिक पदार्थ पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए और जिसका पीएच है छः से सात तक होना चाहिए, ठीक है। अगला है क्लाइमेट। क्लाइमेट इसके लिए वार्म सीजन यानी कि गर्म, गर्म जलवायु की आवश्यकता होती है, जिसका इसके लिए जो टेम्परेचर है इस फसल के लिए ट्वेंटी फाइव से थर्टी डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर रहना पर्याप्त रहता है, ठीक है, इसके लिए सुटेबल रहता है। अगला है वैरायटी। इसमें वैरायटी कौन सी है, प्रजातियाँ कौन कौन सी हैं? हिरकानी है, फुले ग्रीन गोल्ड है, पूसा दो मौसमी है, पूसा विशेष है, आरका हरित है, कोंकण तारा है। ये जो पूसा विशेष है, पूसा दो मौसमी, ये कई बार एग्जाम में पूछी जा चुकी है, ठीक है, इसको आप ध्यान से याद रखें। अगला है हॉर्टिकल्चरल प्रैक्टिस। हॉर्टिकल्चरल प्रैक्टिस में क्या है? स्टेकिंग या ट्रेनिंग ऑफ वाइन। स्टेकिंग मतलब सहारा देना, पौधा जब बड़ा होने लगता है, ठीक है, तो इसकी बढ़वार होती है, उस समय क्या है, सहारा देने के पौधे की आवश्यकता होती है। इसी क्रिया को क्या बोलते हैं? स्टेकिंग, ठीक है। अगला है प्रोपागेशन मेथड। प्रोपागेशन मेथड मतलब जो है प्रजनन इसका किससे होता है? प्रजनन जो होता है बाई सीड, बीज के द्वारा प्रजनन इसका होता है, ठीक है। नेक्स्ट है seed rate. Seed rate, spacing और प्लांटिंग सीजन। सीड रेट है चार से छः के जी प्रति हेक्टेयर सीड की आवश्यकता होती है। सेकंड है spacing, two into one metre spacing रखते हैं और इसकी जो प्लांटिंग है खरीफ एवं समर सीजन में दो टाइम में की जा सकती है, ठीक है। नेक्स्ट है फर्टिलाइजर डोज, यानी फर्टिलाइजर उर्वरक रुकार कितनी होती है, उर्वरक की मात्रा कितनी ज़रूरत होती है इस फसल के लिए। सबसे पहला है एफ वाई एम, गोबर की सड़ी हुई खाद पंद्रह टन प्रति हेक्टेयर जुताई से पहले डालते हैं, ठीक है। सेकंड है नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। पोटास कितना कितना डालते हैं? नाइट्रोजन है सौ के जी प्रति हेक्टेयर, पोटास है पचास के जी और फास्फोरस है पचास के जी प्रति हेक्टेयर मात्रा डालते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है Next time maturity time. Maturity time यानी कि मैच्योर का इमेच्योर स्टेज पे इसको तोड़ते हैं। आफ्टर मतलब बुआई के पचास से साठ दिन बाद इसकी तुड़ाई कर लेते हैं इस फल की, ठीक है। सेकंड है हार्वेस्टिंग टाइम क्या है? हार्वेस्टिंग टाइम यानी कि एकदम तुड़ाई कब करते हैं? तुड़ाई इसकी जो है harvesting at fruit attain marketable stage. Marketable stage यानी कि मार्केट में अधिक स्मॉल साइज़ का ही पसंद करते हैं लोग खरीदने के लिए। कहने का मतलब ये है दो से तीन वीक आफ्टर एंथेसिस। एंथेसिस मतलब फूल निकलने के दो से तीन वीक बाद जो है इसका फल की तुड़ाई, इसके फल की तुड़ाई कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है यील्ड। यील्ड क्या है इसकी? यील्ड जो है दस से पंद्रह टन प्रति हेक्टेयर यील्ड होती है। कितनी होती है? दस से पंद्रह टन, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें पेस्ट कौन कौन से लगते हैं? पेस्ट है जो फ्रूट फ्लाई है, रेड पंपकिन बीटल है, एफिड है, माइट्स है, ये इस कुल के मुख्य, इस फसल के मुख्य कीट हैं जो कि इस फसल में लगते हैं। नेक्स्ट है डिजीज। इसमें डिजीज कौन कौन से यानी कि रोग कौन कौन से लगते हैं? येलो बेन है, ग्रीन मोटल मोजेक है, फ्यूजेरियम विल्ट है, मोजेक वायरस है, बड निक्रोसिस है, पाउडरी मिल्ड्यू और डायनो मिल्ड्यू, ये जो है मुख्य रोग है, ठीक है। सामान्यतः ये सभी रोग एवं जो कीट हैं कुकरबिटेसी कुल में ही लगते हैं, ठीक है। इसी के साथ आज का टॉपिक यहीं तक, मिलते हैं अगले नेक्स्ट टॉपिक के साथ, नए वीडियोज़ के साथ। और यदि मेरा वीडियो ही पसंद आया और अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thank you, धन्यवाद।